बिहार में न जाने कितनी सरकारें आई, कितनी सरकारें गईं। कुछ की सियासी किस्मत चमकी तो कुछ का सफर इतिहास के पन्नों में लुप्त हो गया, लेकिन सबके सियासी सफर का गवाह बना मेरे पीछे ये बिहार विधानसभा। बिहार में चुनाव और बिहार में लड़ाई, बिहार में जोर आजमाइश इसी विधानसभा में दाखिल होने के लिए है। मैं हूं सुचरिता कुकरेती और आज से हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं बिहार चुनावों पर हमारा स्पेशल शो kya bole bihar. हम रोज अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों में जाएंगे, अलग अलग शहरों में पहुंचेंगे और आप तक पहुंचाएंगे बिहार के जनता की आवाज। हमारे साथ कुछ खास मेहमान होंगे और होगी बिहार की जनता। बहुत जरूरी है ये समझना कि इस बार बिहार की जनता का मन क्या कह रहा है। दो विकल्प है बिहार के लोगों के सामने, एक तरफ JD(U), RJD और कांग्रेस है, तो दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी के साथ, BJP के साथ रामविलास पासवान, कुशवाहा और मांझी की तिकड़ी है। बिहार की जनता किसके साथ जाती नजर आ रही है? सबसे पहले एक नजर बिहार में बनते समीकरणों पर।
तो चट्टानी एकता वाले महागठबंधन का मुकाबला वो क्या खा करके करेंगे?
शायद डीएनए में ही कोई गड़बड़ है।
देश की राजनीति बदलने का मादा रखने वाले बिहार के तमाम बड़े चेहरों की प्रतिष्ठा दांव पर है और इस महाभारत का विजेता बनने के लिए चुनावी बिसात पर बिछ चुके हैं जाति और अगड़े पिछड़ों के मोहरे। Patna की छात्र राजनीति से करियर शुरू करने वाले लालू, नीतीश, रामविलास पासवान और रविशंकर प्रसाद अपनी कर्म भूमि पर सत्ता पाने और बचाने की जंग लड़ रहे हैं।
सभा चुनाव जीत पाएगी।
Patna की 14 विधानसभा सीटों पर तीसरे चरण में 28 अक्टूबर को वोटिंग होनी है। 2010 के विधानसभा चुनाव में BJP को सबसे ज्यादा 6 सीटें मिली थी, JD(U को 5 और RJD के 3 उम्मीदवार जीते थे। पीने का पानी, सड़कों पर लगने वाला जाम, तेजी से बढ़ती शहर की आबादी यहां के बड़े मुद्दे हैं। Patna में भी जाति एक अहम फैक्टर है। Patna जिले की कुल आबादी 58 लाख है। मुस्लिम वोटर करीब 4,40,000 है। यादव जाति के वोटर 4,30,000 हैं, जबकि कायस्थ वोटर 4 लाख के करीब है। Patna शहर को परंपरागत तौर पर BJP का गढ़ माना जाता है। शहर की 4 विधानसभा सीटों में से 3 पर BJP का कब्जा है।
NDA ने लोकसभा की 40 में से 31 सीटें जीतकर।
इस पर बात करने के लिए हमारे साथ कुछ खास मेहमान हैं। हमारे साथ JD(U नेता राजीव रंजन हैं, साथ ही हमारे साथ BJP के नेता नितिन नवीन हैं, BJP से ही हमारे दूसरे मेहमान संजीव चौरसिया हैं और साथ ही हमारे साथ कांग्रेस के कुमार आशीष हैं। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
राजीव जी, मेरा पहला सवाल आपसे, इस विधानसभा में जोर आजमाइश के लिए, इस विधानसभा में दाखिल होने के लिए आप अपने साथी भी बदल सकते हैं और जिनके खिलाफ धुर विरोधी रहे उनको साथ ला सकते हैं।
देखिए, ये लाभ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व के गठबंधन को क्यों मिलता है कि उन्होंने अवसरवादिता की जो पराकाष्ठा की है, जिस तरह से बेबेल गठबंधन उनका रामविलास पासवान जी के साथ हुआ, जिस तरह से मांझी जी को लगातार गालियां देने के बाद भी मांझी जी को साथ वो लेकर आए। और हम अपनी बात अगर बताना चाहें तो आपको
नहीं, आप अपनी बात बताइए ना, वो जिसको गाली दे रहे हैं, आप जिसको देते थे उसके साथ तो आज खड़े हैं।
निश्चित तौर पर जनता दल यूनाइटेड बना है जनता दल से, और 74 आंदोलन के गर्भ से Nitish Kumar जी और लालू जी का जन्म हुआ बिहार की राजनीति में। और ये बिल्कुल ही जो एक स्वाभाविक गठजोड़ हो सकता है, जहां मानवीय मूल्यों का सवाल हो, समाज के तमाम उपेक्षित समूहों को विकास की मुख्य धारा में लाने का सवाल हो, सुशासन हो।
ये तो फिर मौका परस्ती की राजनीति हो गई राजीव जी, मौका परस्ती की।
और बस मैं 30 सेकंड में लेना चाह रहा हूँ, ये मौका परस्ती नहीं है।
हाँ, ये मौका परस्ती की राजनीति नहीं तो क्या है?
ये निश्चित तौर पर मौका और सत्ता परस्ती की राजनीति है। उसका सबसे बड़ा उदाहरण ये है कि आपने मैंडेट जो मांगा बिहार के जनता के साथ 2010 के चुनाव में, किनके साथ मैंडेट मांगा? भारतीय जनता पार्टी के साथ। और किनके खिलाफ मैंडेट मांगा? तो स्वाभाविक रूप से लालू यादव के खिलाफ, जंगल राज के खिलाफ मैंडेट मांगा। और उसी मैंडेट को आप विश्वासघात करते हुए सत्ता की सुविधा के लिए आपने अपने आप को किया। और जैसे बड़े भाई ने कहा कि 74 आंदोलन के, तो 74 आंदोलन के पूरे नेतृत्व करने वाले लोग क्या थे? कांग्रेस के विरोधी थे। आज उसी कांग्रेस के गोद में एक खिलौना साबित हो रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा प्रश्न जनता पूछनी चाहती है।
ये बड़ा सवाल जो आपने उठाया, कुमार आशीष हमारे साथ कांग्रेस के हैं। कुमार आशीष साहब कांग्रेस के साथ आज खड़े हुए हैं। आप लोग तो बिहार में आपके पास अपनी राजनीतिक जमीन रही भी नहीं, आप तो लालू नीतीश के कंधे पर चुनाव लड़ रहे हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। चूंकि हम लोगों का जो धर्मनिरपेक्षता के खिलाफ का जो मामला है, ये BJP के जो और जो महागठबंधन, जो BJP के साथ जो अलाइड पार्टनर है, उन लोगों ने देश को और राज्य को और आम आवाम को तोड़ने का काम जो करने का प्रयास किया है, उसके ठेकेदार की बात नहीं है।
आप धर्मनिरपेक्षता के ठेकेदार हैं।
आप इसका इतिहास देखिए। हम लोग जो कांग्रेस पार्टी है या जो आदरणीय Nitish Kumar जी हैं, लालू जी हैं, ये हमेशा एक परिवार के साथ पूरे देश को और आम आवाम को लेकर चलने का काम करने का प्रयास करते हैं।
सुशासन की बात आप लोग करते हैं, Nitish Kumar की सुशासन की एक छवि रही, तो क्यों नहीं अकेले चुनाव में गए? BJP के साथ अलग हुए तो क्यों नहीं?
नहीं, ये सवाल आप भारतीय जनता पार्टी से क्यों नहीं पूछती हैं? ये जो फॉर्मेट आपके क्वेश्चनायर का है, ये मेरी समझ से परे है कि असुविधाजनक सवालों से राहत इन्हें क्यों मिल रही है। मेरा ये कहना है, नहीं, मैं जब देश में सुचारिता जी, देश की राजनीति में नरेंद्र मोदी जी का जो पिछला 2 वर्ष है, एक प्रचंड जनादेश के बाद अगर वो साहस जुटा नहीं पाए कि Nitish Kumar के करिश्माई नेतृत्व के सामने वो बिहार का कोई नेता तय करें और उसके नेतृत्व में भाजपा अकेले जा सके।
नहीं, राहत किसी को भी नहीं है, राहत किसी, आप सवाल पूछिए, वो सवाल मैं उनसे करूंगी, पूछिए सवाल। क्यों कोई चेहरा आप नहीं दे पा रहे हैं? अगर BJP NDA की सरकार बने, नेतृत्व कौन करेगा, ये तो जनता को जानने का हक है।
निश्चित रूप से जनता के सामने नरेंद्र मोदी जैसा एक विशाल नेतृत्व है और पूरी तरह से मैं तो ये पूछना चाहूँगा, प्रधानमंत्री हैं और पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के पास दर्जनों लीडरशिप है और पूरी तरह से बिहार में हमारे लीडरशिप के सामने आज उनको क्यों जरूरत पड़ गई लालू जी की, जिस व्यक्ति के कारण Nitish Kumar को जिस उंगली पकड़कर BJP ने चलाया।
वो तो प्रधानमंत्री है ना जी। चेहरा इसलिए नहीं है क्योंकि चेहरों के बीच में भी एक तरह से टकराव है।
कोई जरूरत नहीं है, कोई टकराव नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का कमल निशान है और उसी कमल निशान पर वोट मिलने वाला है, आप चिंता मत कीजिएगा इसका।
नहीं, मुझे चिंता बिल्कुल नहीं है, लेकिन मुझे चिंता नहीं है, लेकिन मैं बिहार के लोगों से, Patna के लोगों से पूछती हूँ, वो जानना चाहते हैं कि अगर NDA की सरकार बनी तो नेतृत्व कौन करेगा, चेहरा कौन होगा?
ये स्पष्ट होना चाहिए था चुनाव से पहले कि NDA की सरकार बनी तो उसका मुख्यमंत्री कौन होगा।
उनका पीछे क्या अनुभव रहा है ये जनता को दिखना चाहिए, तभी तो पर वोट करेगी जनता ना।
Nitish Kumar महागठबंधन के मुख्यमंत्री के दावेदार हैं।
देखिए, एक चीज बड़ा स्पष्ट है, आज बिहार की जनता विषय पर लड़ेगी कि व्यक्ति पर लड़ेगी। आज विषय क्लियर स्पष्ट विषय है कि जंगल राज लाने वाला व्यक्ति के साथ जाने वाला व्यक्ति का समर्थन कीजिएगा कि आज देश भर में विकास के एजेंडे पर काम करने वाले व्यक्ति को आप वोट कीजिएगा।
आपके विषय क्या है? आपके विषय क्या है? कुमार आशीष जी,
एजेंडा विकास
नहीं, ये बताएं मोदी जी जब लोकसभा में जब आए थे बिहार तो उन्होंने वादा किया था युवाओं के लिए कि युवाओं को नौकरियां देंगे, लेकिन जैसे ही सरकार इनकी बनी युवाओं की नौकरियां समाप्त हो गई। घोषणा कर दिया गया कि युवा जो है, युवाओं को नौकरियां एक साल तक बंद किया जाएगा। आखिर जो युवाओं को स्वप्न दिखलाकर युवाओं को भ्रमित करने का काम मोदी जी ने किया है, वो कहाँ जाएगा?
युवाओं को ये सवाल तो JD(U के सामने भी होगा। युवाओं के लिए बेरोजगारी है, हर चौथा जो ग्रेजुएट है बिहार में वो बेरोजगार है, उसके लिए क्या किया है आपकी सरकार?
देखिए, सबसे पहली बात तो है, ये तो आंकड़े बताते हैं बिहार से पलायन रुका है, कम हुआ है। और जिस तरह से पंजाब और हरियाणा में ट्रांजिस्टर
सर ये कौन से आंकड़े हैं, क्योंकि इनके बारे में हमें नहीं पता।
हमारे पास जो आंकड़े हैं मैं उनको प्रमाणित करने की स्थिति में हूँ। मेरे प्रतिद्वंदियों से पूछिए कि 1,25,000 करोड़ के उस पैकेज का सच बिहार सरकार ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया है। हमारा ये कहना है कि हमारे 10 वर्षों का जो विकास है, ये विकास की महागाथा है।
1.25 लाख का जो पैकेज केंद्र सरकार की तरफ से बिहार को दिया गया, क्या वो बड़ा मुद्दा है इन चुनावों में? क्या वो बड़ा मुद्दा है? बोलिए।
हमारे भाजपा के साथी बताएंगे क्या कि ये जो 1.25 लाख करोड़ दिया गया है, कोई इनका बजटीय प्रावधान है क्या? सिर्फ घोषणा कर देने से बिहार को 1.25 लाख करोड़ मिल गया क्या? ये बताने का काम कर रहे हैं हमारे भाजपा के।
चुनाव घोषणा के एक दिन पहले पूरे क्षेत्र में बोर्ड लगा दिया गया, शिलान्यास किया, इसका क्या रीजन है? उसका कोई टेंडर हुआ है कहीं कुछ? सब शिलान्यास कर दिया गया है पब्लिक को भ्रमित करने के लिए।
पब्लिक को भ्रमित करने के लिए पैकेज दिया। अब इस पैकेज को लेकर संजीव जी बहुत सवाल उठ रहे हैं।
क्या है ना, जैसी मनोदशा वैसी भावना।
आज माननीय Nitish Kumar ji रीपैकेजिंग करके खुद मुख्यमंत्री हो गए। भाई मैं पूछना चाहता हूं कि मुख्यमंत्री जो मैंडेट मांगे थे उस मैंडेट के साथ विश्वासघात करके आप लालू यादव जी के साथ, तो आप तो खुद रीपैकेजिंग किए, खुद रीपैकेजिंग करके मुख्यमंत्री बने। मैं दूसरा प्रश्न पूछना चाहता हूं कि आप ये बताइए कि मांझी जी के साथ जिस प्रकार से आपने विश्वासघात किया, सामाजिक समीकरण की बात करते हैं, क्या हुआ आपके साथ? महादलित के विषय में बात करते हैं, क्या हुआ आपके साथ? मैं तो दमखम के साथ कहता हूं कि बजटीय प्रोविजन है और रहेगा निश्चित तौर पर 1,25,000 करोड़ केवल
संकल्प लिया था उन्होंने।
वो ये कह रहे हैं कि आप तो पैकेजिंग, आप तो रीपैकेजिंग, बजट की रीपैकेजिंग की बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ तो आपने गठबंधन की भी रीपैकेजिंग कर ली है।
निश्चित तौर पर।
पहली बात तो सुन लीजिए, गठबंधन पर सवाल बड़े इनके हैं। महादलित मुख्यमंत्री को जिस तरीके से बिहार के पहले दिन शपथ ग्रहण के बाद से 150 बयान इनके आर्काइव में चले जाइए, बयान मिल जाएंगे, जितनी गालियां इन्होंने दी हैं जीतन राम मांझी जी को, और जिस तरह से एक समाज के आखिरी पायदान पर खड़े व्यक्ति को कुर्सी से बाहर उतरने के लिए इन्होंने लुभाया लुभाया और एक एक सीट के लिए, एक एक सीट के लिए इन्होंने तरसाया।
आपने क्या किया उनके साथ? आपने क्या किया? नहीं सर, वो ठीक है।
हमने यही किया कि दल से बड़ा कुछ भी नहीं है। इनके उकसावे पर वो दल के विरोध में काम कर रहे थे, पार्टी ने दल के लिए ये निर्णय लिया। लेकिन सवाल है कि अगर विकास की अवधारणा, अगर जीतन,
आज अगर जीतन राम मांझी किसी के खिलाफ बोल रहे हैं तो वो Nitish Kumar के खिलाफ।
देखिए Nitish Kumar ने इनके खिलाफ, Nitish Kumar ji ने इनके खिलाफ उनको राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर बनाया और इनके विभाजक नीतियों के शिकार वो हुए। एक महादलित को कुर्सी से पैदल इन्होंने कराया और बाद में एक एक सीट के लिए इन्होंने तरसाया।
अगर BJP के साथ उपेंद्र कुशवाहा आते हैं, BJP के साथ जीतन राम मांझी आते हैं, रामविलास पासवान आते हैं, तो क्या एक अच्छा गणित BJP ने बिठाया है? एक अच्छा गणित BJP ने बिठाया।
चुनाव में उनको जाना चाहिए था नीतीश जी को। जब अलग हुए BJP से तो उसी वक्त चुनाव कराते और जो माइंडेड पब्लिक देती, अगर उनको देती तो वही बैठते। उन्होंने तो पैसा बिहार का बर्बाद किया, हमारा बर्बाद किया, हमारा मतलब बिहार का। उन्होंने म्यूजियम बना दिया जहां हॉस्पिटल बनना चाहिए।
सुशासन को लेकर सवाल पूछा गया कि क्यों Nitish Kumar उस समय अकेले चुनाव में नहीं लड़े, बार बार वही सवाल आपके सामने आ रहा है।
देखिए, ये सवाल का क्या अर्थ है? Nitish Kumar ji ने बिहार में जो 10 वर्षों का शासन दिया और इस बार जो मैंडेट लेने का, ये सवाल भाजपा के साथ ही बार बार उठाते हैं। क्या उन्होंने नरेंद्र मोदी के लिए मैंडेट मांगा था कि देश के प्रधानमंत्री बनाने के लिए बिहार की जो भारतीय जनता पार्टी की इकाई है वो हमारे साथ छल करेगी और जो गठबंधन को मैंडेट विकास का मिला था उससे अलग हट करके देश में जो धर्मनिरपेक्ष मूल्यों के लिए जो संकट पैदा करने का इन्होंने कार्य किया वो इन्होंने किया, इन्होंने बिहार को छला है।
बार बार धर्मनिरपेक्षता की बात होती है, इस बार बिहार का जो वोटर है वो क्या जातीय समीकरणों पर ही वोट डाल रहा है या फिर विकास का मुद्दा है उसके सामने जिसके आधार पर वो वोट डालेगा? हम बात करेंगे एक छोटा सा ब्रेक। बिहार चुनावों में एक बड़ा मुद्दा वो 1.25 लाख करोड़ का पैकेज जो केंद्र सरकार ने बिहार को दिया, लेकिन उस पैकेज को लेकर लग रहा है कि एक तरह से रस्साकशी शुरू हो चुकी है। क्या केंद्र सरकार का दिया हुआ पैकेज का फायदा बिहार सरकार उठा पाएगी, बिहार के लोग उठा पाएंगे?
मुझे पूरा विश्वास है कि प्रधानमंत्री जी ने जो पैकेज दिया है वो पूरी तरह से वो दुरुस्त पैकेज है और वो पैकेज अब तक नहीं मिला था, इसीलिए आज बिहार की स्थिति है।
राजीव जी, उस पैकेज को लेकर इतने सवाल क्यों उठ रहे हैं? अगर फाइनेंशियल पैकेज आप लोगों को मिला है तो ये बिहार की जनता के लिए, उनके लिए फायदा है।
देखिए, सबसे पहली बात है वो पैकेज है ही नहीं है। सवाल है कि अगर नकली नोटों का बंडल आप जनता को दे दें कि मैंने आपको 5 लाख रुपए दे दिए शिक्षा के लिए, आप पढ़ाई पढ़ लीजिए, तो नकली नोटों से कोई डिग्री आप खरीद पाएंगी? मुझे नहीं लगता है।
कि Nitish Kumar की परेशानी ये थी कि उनको विश्वास कभी किया नहीं किसी पे, विश्वासघात करने की आदत पड़ गई थी। स्थिति क्या थी, आज बिहार में नरेंद्र मोदी ने सरकारी कार्यक्रम में, एक प्रधानमंत्री ने एक सरकारी कार्यक्रम में घोषणा की और वित्त विभाग के हमारे मंत्री अरुण जेटली ने भी इसकी कोऑर्डिनेशन मीटिंग की और पूरी तरह से फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया गया। इनको तो सामने से ये आके बोलना चाहिए था कि मुझे और आवश्यकता है, मुझे ये चीज़ मिलना चाहिए।
आप में से कोई ऐसा है जिसको लगता है कि इस पैकेज का फायदा बिहार को होगा? इस पैकेज का फायदा बिहार को होगा?
जिस तरह से 15 लाख रुपया काला धन हर एक भारतीय के खाते में के अकाउंट में जाएगा, वो जुमला साबित हुआ। उसी तरह से चुनाव BJP जब चुनाव हारेगी तो इस बात को भी जुमला बोलेगी और अपने आप को पीछे हटा लेगी। वो पैकेज नहीं।
ये डर है बिहार में, बिहार की जनता को कि ये सिर्फ जुमला ना साबित हो। मुझे लगता है एक और बड़ा सवाल यहाँ पर बिहार की जनता के बीच ये है कि इस बार जब बिहार के वोटर वोट डालने जाएंगे तो उनके सामने मुद्दा क्या होगा? क्या वो जातीय समीकरणों के आधार पर वोट डालेंगे या फिर विकास के नाम पर वोट डालेंगे? किस पर होगा ये वोट? विकास के नाम पर ये वोट होगा।
बिल्कुल विकास का वोट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जाएगा, जो सुलझी हुई पार्टी है और लोग जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत बड़ा हाथ है इस मामले में।
अगर विकास के नाम पर वोट है तो क्यों एक होड़ लगी हुई है राजनीतिक दलों में ये दिखाने के लिए कि हम जातीय प्रतिनिधित्व कर रहे हैं? हर एक पार्टी में लगी है वो होड़, हर एक पार्टी में।
ये भारतीय जनता पार्टी ने देश में बताया कि विकासी एजेंडा है।
ये Nitish Kumar को अभी 5 साल का मैंडेट उनको मिला, तो आज बिहार की जनता के सामने उनको ये बोलते हुए आना चाहिए था कि मैंने इस 5 साल में ये ये काम किए। पर Nitish Kumar का पिछले 2 साल का आप देख लीजिए, वो कभी भी कार्यों की चर्चा नहीं करते हैं।
मैं Nitish Kumar को चुनौती देता हूं, अगर विकास के एजेंडे पर बहस।
क्या ये सही है? पिछले कुछ समय से Nitish Kumar अपनी उपलब्धियों की गिनती नहीं कर रहे हैं, उपलब्धियों का बखान नहीं कर रहे हैं?
जी, ये बात बिल्कुल सही है कि जब तक Nitish Kumar BJP के साथ थे तब तक अच्छा डेवलपमेंट हुआ बिहार का, लेकिन जब से वो धोखा दे के छोड़ दिए डेवलपमेंट रुक गया।
राजीव जी, सुशासन की छवि है, सुशासन बाबू उन्हें नाम ही इसलिए दिया गया, लेकिन उस सुशासन की छवि पर RJD के साथ आने से चोट लग गई।
देखिए, मेरा मानना है कि RJD के साथ जो लोग ये आरोप लगाते हैं, पप्पू यादव की कुंडी ठकठका रहे हैं और साधु यादव जी को बाजाबता उनको अहमदाबाद में प्रधानमंत्री जी से मिलवाया गया। लगातार वैसे तत्व जिनके कारण लालू जी के शासन की बदनामी हुई, उनके साथ ये हाथ मिला रहे हैं।
जो चुनाव को लेकर एक समीकरण बन रहे हैं वो विकास की राजनीति पर है या नहीं? क्या वो वोट विकास का है या नहीं? क्योंकि तमाम पार्टियां, चाहे वो JD(U RJD का गठबंधन हो या फिर NDA का गठबंधन हो, वो विकास का प्रतिनिधित्व करते नजर आ रहे हैं। kya bole bihar में, Patna में, बिहार विधानसभा से फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर हाजिर होंगे एक और विधानसभा क्षेत्र से। बहुत बहुत धन्यवाद।